हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Indian youtuber anjum. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी यहाँ ठीक हूँ। तो फ्रेंड, ये है मॉर्निंग का टाइम और मैंने इन लोगों को नाश्ता वगैरह सबको करा दिया है। मेरी क्लीनिंग वगैरह भी हो गई है। तो यहाँ मैं छोटा मोटा अपना काम निपटा रही थी और ये है दोपहर का टाइम और मैंने सोचा आज दोपहर में कुछ अच्छा सा इन लोगों के लिए बना दिया जाए, क्योंकि सब लोग घर पर ही थे। आज बच्चों की छुट्टी है तो सब लोग घर पर ही थे, हस्बैंड भी आ गए थे जल्द। तो यहाँ मैं बनाने जा रही थी chholemasala और puri। तो मैंने सोचा इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए, तो चलिए बनाते हैं।
तो फ्रेंड, यहाँ पर हम छोले का मसाला तैयार कर रहे हैं। छोले के मसाले तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है, प्याज ले ली है एक बड़े साइज़ की। अगर छोटे साइज़ की है तो आप दो या तीन प्याज़ें ले सकते हैं, क्योंकि गाढ़ा मसाला बनेगा इससे। और ये देखिए लहसुन ले लिया है, लगभग एक गांठ लहसुन की ले ली है। थोड़ी सी अदरक आपको दिख रही होगी यहाँ पर, ये इस तरीके से, क्योंकि ये ग्राइंड करेंगे तो ऐसी मोटी मोटी काट ली है मैंने। और टमाटर भी मैंने इसी में डाल दिए हैं, अगर आप चाहें तो आप अलग से भी डाल सकते हैं। और ये दो हरी मिर्ची डालकर मैं इन्हें सबको ग्राइंड कर लूँगी। एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है हमें इनका।
तो फ्रेंड, मैंने मसाले को ग्राइंड अच्छी तरीके से कर लिया है। यहाँ मैंने एक बर्तन में ऑयल ले लिया है, इसमें मैं डालूँगी कुछ खड़े मसाले। खड़े मसालों में मैंने यहाँ पर ज़ीरा ले लिया है, तेज़पात और काली मिर्ची। और ये जो मसाला मैंने ग्राइंड किया था आपको दिखा दिया था, वही मसाला मैं इसमें डाल के अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लूँगी। और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब इसमें डालेंगे हम अपने रूटीन के मसाले। रूटीन के मसालों में इसमें लगभग एक चम्मच मिर्चें डालें, अपने हिसाब से मिर्चें डालिएगा क्योंकि हमने हरी मिर्ची भी डाली है उसमें। तो एक चम्मच मिर्ची डाली है इसमें मैंने, एक चम्मच धनिया डाला है, थोड़ी सी हल्दी और नमक डाला है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच आमचूर का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और एक, एक चम्मच के लगभग भुना ज़ीरा पाउडर डालेंगे इसमें और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने chholemasala नहीं डाला है क्योंकि जो मैंने इसमें आमचूर का पाउडर डाला है और जो मैं लास्ट में इसमें होममेड गरम मसाला डालूंगी उसका टेस्ट ही इतना ज़बरदस्त आएगा कि इसमें छोले मसाले की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आप चाहें तो आप डाल सकते हैं, वैसे मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि ऐसे ही बड़े टेस्टी बन जाते हैं छोले। तो आप मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस तरीके से आपको छोले मसाले की जो पैकेट आता है उस मसाले की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसमें मैंने जो आलू बॉयल किए थे वो आलू डाल दिए हैं और छोले मैंने पहले से ही बॉयल कर लिए थे, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल के वो हम इसमें डालेंगे। एक मिक्स ले लेंगे और ये देखिए मैं डाल रही हूँ इसमें होममेड गरम मसाला। होममेड गरम मसाला की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइएगा, मैं उसकी रेसिपी आपको ज़रूर दूँगी। तो यहाँ।
रही है हमारी पूरियाँ, देखिए कितनी टेस्टी लग रही है और हर एक पूरी इस तरीके से देखिए फूल रही है। अगर आपको चाहिए रेसिपी पूरियों की तो आप कंप्लीट रेसिपी के लिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरियों की भी कंप्लीट रेसिपी आपको दे दे दूँगी। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक बटन ज़रूर दबा दें। सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारी, हमारे जो छोले हैं ये देखिए टेस्टी टेस्टी छोले और गरम गरम पूरियाँ बनकर हैं तैयार। आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ। ये है नेक्स्ट डे की क्लिप और ये है दोपहर का टाइम। यहाँ पर मेरी बेटी स्कूल से आ चुकी है और बेटा जा चुका है स्कूल।
वालेकुम अस्सलाम।
तो फ्रेंड, मेरी बेटी स्कूल से आ चुकी है, बेटा जा चुका है स्कूल। और आज का दिन है कुछ ख़ास क्योंकि आज हम करवा रहे हैं ग्यारहवीं शरीफ की न्याज़ अपने यहाँ। तो यहाँ पर हमने biryani बनवाई थी डिस्ट्रीब्यूट करवाने के लिए। तो यहाँ मेरी अम्मी बैठी हुई है, यानी कि मेरी सास और बड़ी वाली नंद है। इन दोनों से मैं पहले ही इंट्रोड्यूस करवा चुकी हूँ, आप जानते ही हैं इन दोनों को। तो मैंने biryani, हम लोगों ने biryani बनवाई थी यहाँ पर। ये देखिए biryani भी बनकर आ चुकी है। अब मैं यहाँ पहले न्याज़ करा दूँगी biryani निकाल कर। तो हम लोग हर साल ग्यारहवीं शरीफ की न्याज़ इसी तरीके से कराते हैं क्योंकि ग्यारहवीं शरीफ का महीना चल रहा है। बहुत ही रहमतों का और काफ़ी बरकतों का महीना होता है ये ग्यारहवीं शरीफ का महीना। तो इस महीने में हर जगह न्याज़ होती है, फ़ातह करवाई जाती है। हम लोग इसी तरीके से फ़ातह कराते हैं।
अपने आ, कोई चीज़ बनवा कर या तो biryani वगैरह बनवा लेते हैं, ज़्यादातर biryani ही बनती है हमारे यहाँ तो biryani वगैरह बनवा कर और पैक वैक करवा कर जो ज़रूरतमंद लोग है, होते हैं उन्हें बंटवा दिया जाता है। और अपने रिश्तेदारों में भी डिस्ट्रीब्यूट करवा दिया जाता है क्योंकि जहाँ से जो चीज़ आती है वहाँ तो जाना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मेरे हस्बैंड फ़ाता वगैरह दे रहे हैं तो फ़ाता करवाने के बाद अब हम पैक करवा लेंगे और जो घर पर आ आ जाते हैं लोग तो वो घर पर खा लेते हैं, उन्हें घर पर खिला दिया जाता है। तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड के कुछ फ्रेंड्स वगैरह आ गए थे तो उन्हें घर पर ही खिला दिया गया था। और आगे चलकर यहाँ पर देखिए ये पैकेट्स तैयार कर रहे हैं हम। तो यहाँ अम्मी और मैं पैकेट्स तैयार कर रही हूँ और जो बड़ी बाजी हैं वो डिस्ट्रीब्यूट कर रही थी मोहल्ले में, कुछ जगहों पर भिजवाई थी। तो फ्रेंड, मैं अपने व्लॉग का एंड यहीं करती हूँ। अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरे इस ब्लॉग में क्या पसंद आया, क्या नहीं पसंद आया, आप ये भी बता सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं। तो मिलती हूँ नए व्लॉग में नए वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।